Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम चेंज करेंगे ये बेकार पड़े हुए प्लाज़ो की इलास्टिक। तो ये बिल्कुल ही नया सा ही प्लाज़ो है, तो इसकी इलास्टिक ख़राब हो चुकी है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कैसे बिना मशीन के हम घर में इलास्टिक चेंज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी इलास्टिक बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। तो अब हम इसकी जो साइड है, ये वाली उल्टी साइड, वहाँ पे ये जो सिलाई हमें नेफे पे नज़र आ रही है, इसको खोल देंगे। मैंने सुई की हेल्प से इसको खोल दिया है, आप यहाँ पे कट भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये अंदर जो इलास्टिक है वो सिलाई, एक सिलाई के साथ ये अटैच की हुई है। तो हम इसको नहीं निकालेंगे, नहीं तो हमें ये सारी नेफे की सिलाई निकालनी पड़ेगी। तो हम बहुत ही आसानी में पाँच मिनट में इस इलास्टिक को चेंज करेंगे। चेंज नहीं करेंगे, ये वैसे ही हम नई इलास्टिक इसमें और ऐड कर देंगे। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, मैंने इतना पीस लिया हुआ है इलास्टिक का। ये जहाँ पे हमारी ये सिलाई आती है उससे तीन फिंगर्स बड़ा मैंने लिया है। ये देखिए, जहाँ पे हमारी सिलाई है तीन फिंगर्स सिर्फ बड़ा लिया है। आप चाहें तो अपनी कमर के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं, मेजरमेंट के हिसाब से। तो लेकिन अगर हम ऐसे लेते हैं तब भी ये बिल्कुल परफेक्ट साइज़ होता है। तो अब हम इसको किसी भी सुई की हेल्प से, ये मैंने हेयर पिन ली है, आप सेफ्टी पिन ले सकते हैं या किसी भी तरीके से इसको इलास्टिक को हम इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए, जो हमने होल किया था वहाँ से हम ये सारी इलास्टिक जो है अंदर डाल देंगे। बहुत ही आसानी से ये अंदर चली जाएगी। तो ये देखिए, सुई की हेल्प से हमने धीरे-धीरे इसको अंदर डालते जाना है। तो बड़े आराम से ये इलास्टिक अंदर चली जाती है। तो पहले वाली जो इलास्टिक है हमें उसको निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो तो ख़राब हो चुकी है। तो वो अंदर भी रहेगी तो कोई भी उसका फैक्ट बाहर नहीं आएगा, वो नज़र नहीं आएगी। तो हम नई इलास्टिक उसके ऊपर ही डाल सकते हैं। तो ये देखिए, धीरे-धीरे करके हम ये सारी इलास्टिक पूरे घेरे में डाल देंगे। तो ये मैंने पूरे घेरे में डाल दी है। तो अब ये जो दो किनारे हमारे पास इसके आ गए हैं, इनको एक दूसरे के ऊपर रख के, तो इसके ऊपर चाहें तो आप सिलाई मशीन से, नहीं तो हमने इसमें सिलाई मशीन नहीं यूज़ करनी है, मैं हैंड से आपको बता रही हूँ। तो इसको हम नीडल की हेल्प से पक्का कर देंगे, ज़्यादा टाके लगाएंगे कि ये बिल्कुल मजबूत रहे हमारी जो इलास्टिक है। तो फ्रेंड्स, कई बार प्लाज़ो हमारे बिल्कुल नए से ही होते हैं, लेकिन वो इलास्टिक ख़राब होने की वजह से बिल्कुल बेकार पड़े रहते हैं घर में। तो ये सिर्फ गिनती के पाँच मिनट लगते होंगे कि हमारा जो प्लाज़ो है ये फिर में फिर से यूज़ में आ जाता है। तो आप भी अपनी जो दिनचर्या है, आप अपने टाइम में से पाँच दस मिनट निकाल के अपनी रिपेयर कीजिए अपने कपड़ों को। तो बहुत आसान होता है, इनको फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। इनको सिर्फ पाँच दस मिनट से में ही हम बिल्कुल पहनने लायक फिर से बना सकते हैं। तो ये सबसे आसान तरीका है। सिलाई मशीन जिनके पास नहीं भी है या जिनको नहीं यूज़ करनी आती है सिलाई मशीन, तो हैंड से ही आप अपने रेडीमेड जो प्लाज़ो ख़राब हो चुके हैं उनकी इलास्टिक चेंज कर सकते हैं। तो ये देखिए आपके सामने मैंने कितने सारे टाके लगा के इसको मजबूत कर लिया है जोड़ को, और बिल्कुल गिनती के पाँच मिनट ही लगे होंगे और कोई मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ी है हमें, हैंड से ही हमने ये इलास्टिक इसकी इसके अंदर डाल दी है। तो देखिए कितने अच्छे से ये हमारा प्लाज़ो जो है पहनने के लिए फिर से रेडी है। तो ये जो होल हमने किया था इसको भी हम सुई की मदद से अब फिर से ये देखिए यहाँ से स्टिच कर देंगे। तो बाद में कभी फिर से हमारा अगर प्लाज़ो की इलास्टिक ख़राब होगी तो हम फिर से ये होल खोल के और इसमें फिर से इलास्टिक डाल सकते हैं। तो बहुत लॉन्ग टाइम तक हम अपने जो प्लाज़ो हैं उनको पहन सकते हैं। तो हर घर में ऐसे प्लाज़ो ज़रूर पड़े होंगे कि जिसकी इलास्टिक ख़राब हो चुकी है और वैसे वो नए हैं। तो आप भी पाँच दस मिनट लगा के अपने कपड़ों को यूज़ में लाइए। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट में हमारा जो प्लाज़ो है वो पहनने के लायक हो चुका है। तो होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, हेल्पफुल लगी होगी। अगर ज़रा सी भी आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आई है, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाले टाइम में आपको और ऐसे हेल्पफुल से टिप्स मैं देती रहूँ। और मेरे चैनल में फ्रेंड्स आपको stitching एंड ब्यूटी से रिलेटेड बहुत सी वीडियोस मिलती रहेंगी, तो वो सब वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो ये देखिए हमारा जो प्लाज़ो है वो पहनने के लिए रेडी है, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। तो बाय बाय फ्रेंड्स, होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ। Take care.